Dear students, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे यूपी स्कॉलरशिप के स्टेटस में जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनका एकमात्र सॉल्यूशन, किनका पैसा होली से पहले आएगा, किनका बाद में आएगा, किनका पैसा कभी नहीं आएगा, सारे टॉपिक की चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जिनका भी अभी भी डाटा सस्पेक्ट है उनके लिए क्या-क्या देना है कॉलेज में। सभी सस्पेक्ट छात्रों को एक शपथ पत्र देना है और जिनका पैसा नहीं आया है उनको कुछ नहीं करना है, होली से पहले उनका आ जाएगा जिनका वेरीफाइड है, ठीक है। जिनका वेरीफाइड नहीं है उनको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, होली के बाद भी आ सकता है। देखिए, जिनका डाटा सस्पेक्ट है उनके जो दस्तावेज हैं चार तारीख यानी आज चार तारीख तक, अन्यथा की स्थिति में आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आपके जिम्मेदार, इसके जिम्मेदार स्वयं आप होंगे। कहने का मतलब ये है, ये आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो लोग इसकी क्या डेट रखें। हालांकि ऑफिशियली तो दस तारीख डेट है, ठीक है। यहाँ पर देखो, जिनका enrolment not match with university data ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है, करंट की अंकपत्र यानी आपका जो आपका रिजल्ट है उसकी फोटोकॉपी, अंकपत्र और रिजल्ट मार्कशीट कॉपी, दो टॉपिक आपको कॉलेज में जमा कर देना होगा, ठीक है। उसके बाद ये चीज़ दूसरा टॉपिक कॉलेज वाले नहीं ले रहे हैं, बैंक वाले कोई चीज़ आपका ई के वाई सी नहीं कर रहे हैं तो क्या करना है वो भी आपको बताऊंगा। बैंक वाले नहीं सुने उनको एक कार्ड दिखा देना, हंड्रेड परसेंट सुनेंगे। यहाँ पर देखो यूपी स्कॉलरशिप ये, ये आपका दिखा रहा है, UP board, ISC board, not match, इस तरीके की जो प्रॉब्लम आ रही है, इसके लिए हाई स्कूल व इंटर की आपकी फोटोकॉपी लगेगी कॉलेज में और स्टेटस की फोटोकॉपी दे देना होगा, ठीक है। ये देखो, जिनका डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट आ रहा है उनको क्या करना है, उनको देखो, उनको ये वाली जो है नए आय पत्र लेकर जाना है और करंट की आपकी अंक पत्र लेकर जाना है और मार्कशीट की कॉपी कॉलेज में जमा कर देना है। कॉलेज वाले नहीं सुने तो क्या करना है वो भी आपको बताएंगे, ठीक है। सेम इनकम सर्टिफिकेट इस तरीके का आ रहा है, डिफरेंट विद फादर इस तरीके का आ रहा है, तो नया आय प्रमाण पत्र आपको कॉलेज में फोटोकॉपी के साथ जमा करना होगा। अगर आपके कॉलेज वाले नहीं सुनते हैं, बैंक वाले कोई नहीं सुन रहा है तो क्या करना है सब कुछ बताएंगे। देखिए, स्कॉलर आ भी रहा है, काफ़ी बच्चों का दो तारीख को इनका आया है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। अब हम बात करते हैं, अगर आपकी कॉलेज वाले नहीं सुने, बैंक वाले, अगर ये वाली प्रॉब्लम आपकी मर्ज वाली प्रॉब्लम आ गई तो बैंक वाले अगर नहीं सुन रहे हैं, ऐसे में आपको क्या करना है वो भी आपको बताएंगे, सब कुछ बताया जाएगा। वीडियो को पूरा देखें, जो पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन कॉल पर क्लिक करें, टेलीग्राम में इसको ज्वाइन करें पीडीएफ मॉडल पेपर के लिए, ठीक है। अब ये आर्टिकल की बात करता हूँ बाद में, पहले मैं आपको दिखा दूँ अगर आपके कॉलेज वाले नहीं सुन रहे हैं तो आपको क्या करना है। कॉलेज वाले या फिर बैंक वाले नहीं सुन रहे हैं, कहना है यहाँ से नहीं होगा। देखिए, जिनकी भी स्कॉलरशिप में बैंक प्रॉब्लम है तो सीडिंग करा लो, बैंक वाला नहीं करता है तो उसको ये दिखा दो, ये कार्ड दिखा दीजिए। अगर बैंक वाला नहीं सुन रहा है तो हंड्रेड परसेंट वो सुनने लगेगा। ये वाली जो कार्ड मैं दिखा रहा हूँ, ये कार्ड आप बैंक वालों को दिखा दो, अगर बैंक वाला ना काम नहीं करता है हंड्रेड परसेंट उसकी जॉब्स खतरे में आ जाएगी। यहाँ पर देखो, जिनके भी स्कॉलरशिप में प्रॉब्लम है सीडिंग करा ले, बैंक वाला नहीं करता है तो उसको ये दिखा देना। अब ये आपको कहाँ से मिलेगा, ये टेलीग्राम पर मैं सेंड करने की कोशिश करूँगा, ठीक है।
अभी मैं ये भी आपको दिखा देता हूँ, अगर आपके बैंक वाले नहीं सुन रहे हैं, ये जो कार्ड मैं आपको दिखा रहा हूँ ये दिखा दो। देखो भाई मैंने ई के वाई सी कराई है, है ना, आधार सीडिंग कराई है, बैंक को ये दिखा दीजिए, बैंक वाले मान जाएंगे। अगर तभी भी नहीं मानते हैं तो उनको ई कार्ड दिखा दो, बैंक वाले आपके हंड्रेड परसेंट भागते हुए ई के वाई सी जरूर करेंगे, ठीक है। अगर नहीं करते हैं then पहले पहले तो कर देते हैं, ये सारी चीज़ें हैं। बैंक वाले नहीं सुन रहे तो ये कार्ड आप बैंक वालों को दिखा सकते हो, स्क्रीनशॉट लेकर भी उन्हें दिखा सकते हो, ठीक है। अब देखिए हम आगे टॉपिक की बात करेंगे, किनका पैसा है वो क्या क्या डॉक्यूमेंट मैंने बता दिया, पैसा जल्दी आएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। जिनका वेरीफाइड है उनका पैसा होली से पहले आने के पूरे चांसेस हैं, अगर नहीं आता तो होली के बाद भी आ सकता है। जिनकी बैंक प्रॉब्लम है बैंक में जाके ई के वाई सी कराओ, आधार सीडिंग कराओ, मैंने बोला है, बैंक वाले नहीं सुने तो हमें बताओ, वो कार्ड बैंक वालों को दिखाओ, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। अयोध्या से अपडेट निकल के आ रही है कि छात्र का जो फॉर्म है फॉरवर्ड ही नहीं किया गया है, इसको लेकर बुधवार को बहुत ज़्यादा ज्ञापन सौंपे गए हैं, तो इसको लेकर क्या क्या अपडेट्स हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। देखिए अगर आपके जो ये सारे चीज़ें बच्चे वहाँ पर रहे उपस्थित, बैंक वाले नहीं सुने तो वो कार्ड आपको दिखा देना होगा। देखिए बाईस तेईस में दसमोत्तर के छात्र छात्राओं की अड़तीस हज़ार से ज़्यादा छात्र छात्राओं की जो सस्पेक्ट लिस्ट में नाम आया है, तो अपने कॉलेज में जाके आप लोग सस्पेक्ट लिस्ट को ज़रूर देख लें। ये आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो उसकी क्या लास्ट डेट रखें फॉर्म सबमिट करने की, ठीक है। यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि अनुसूचित जाति के जो छात्र छात्रा हैं, ग्यारह हज़ार छात्र छात्राओं की स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग बात की गई है। यहाँ आप आर्टिकल को रीड कर सकते हो, ठीक है। अब एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, बताना चाहूँगा, अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया है तो आपका स्कॉलर नहीं आने वाला। एक बार मैं आपको बता दूं, अगर आपका फॉर्म इस तरीके से रिजेक्ट बाई डी डब्ल्यू ओ निकल के आ रहा है, डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी, तो आपकी स्कॉलरशिप नहीं आएगी। रिजेक्ट क्यों किया गया है, रीजन लिखा है not declare आपने चुना था और आपकी अटेंडेंस भी कम है, परसेंटेज भी कम है, इसीलिए इसको मतलब रिजेक्ट किया गया है। ये सारी चीज़ें हैं। अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया तो आपकी स्कॉलरशिप कभी नहीं आने वाली। ये सारी चीज़ें हैं और मैंने सब कुछ आपको बता ही दिया है कि क्या क्या आपको करना है। आपका गलत स्टेटस है तो यही समस्या का सोल्यूशन है। आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। रही बात पैसे की, देखिए पैसा आपका आ रहा है, ठीक है, और जिनका नहीं आ रहा होली तक इंतजार करो, हो सकता है होली से पहले भी आ जाए, होली के बाद भी आए। जैसी कोई और अपडेट आएगी हम आपको अपडेट करेंगे। आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।